आज हम momos Manchurian बनाने जा रहे हैं। एकदम सॉफ्ट, स्पाइसी और Manchurian sauce में डूबे हुए गर्मा गर्म momos. आहा, मज़ा आ जाएगा आपको। चलिए फिर फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले momos के लिए आटा लगाएंगे। तो यहाँ पर 1 कप हमने Maida ले लिया है। इस Maida में हम मिक्स करेंगे आधा छोटा चम्मच नमक और 1 चम्मच हम तेल डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएंगी हम इसमें डाल देंगे थोड़ा-थोड़ा सा पानी। नॉर्मल पानी है, ना ज़्यादा गर्म है ना ठंडा है, नॉर्मल जो मटके का पानी होता है ना, बस वही पानी है। अब जो इसका आटा हमें लगाना है वो सेमी सॉफ्ट लगाना है, यानी कि आटा बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं होना चाहिए। तो आटे को ढक देते हैं, 10 मिनट रेस्ट करने देते हैं। तब तक हम momos की filling बना लेते हैं। पैन में 2 से 3 चम्मच हम तेल ले लेंगे, तेल को गर्म होने देंगे। आधा इंच अदरक हम डाल देंगे इसके अंदर, कद्दूकस किया हुआ है, और 5 से 6 लहसुन की कलियां हैं जो मैंने कूट कर ली है। कुछ सेकंड्स के लिए हम इन्हें पकाएंगे, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें हम सब्जियां डाल देंगे। तो एक बारीक कटी हुई गाजर हम इसमें डाल रहे हैं। हरा प्याज हमने लिया है, छोटा-छोटा काट लिया है, वो भी हम इसमें डाल देंगे। एक बारीक कटा हुआ प्याज हमने इसमें डाल दिया है और आधी बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची भी हमने इसमें डाल दी है। इसके साथ ही हम इसमें बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी भी ले रहे हैं, वो भी हम इसमें डाल देते हैं। आधा चम्मच, आधा छोटी चम्मच नमक लिया है, एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर है और 1 चम्मच Soya sauce का लिया है। इसे 1 से 1.5 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर हम अच्छे से पकाएंगे। अब क्रंच जो है सब्जियों का वो ख़त्म नहीं करना है, इसलिए बहुत ज़्यादा देर तक इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस 1-1.5 मिनट के लिए पकाना है। filling तैयार है, इसे पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। 10 मिनट बाद आटा भी चेक कर लेंगे। इसे 1 से 2 मिनट के लिए हम अच्छे से और एक बार नीड कर देंगे, अच्छे से मसल लेंगे। पूड़ियों जितनी जितनी हम पूड़ियाँ बनाते हैं ना छोटी-छोटी, उस हिसाब से हमें इसकी लोई निकालनी है, पेड़ा निकालना है, गोल गोल करना है, बाकी का वापस ढक कर रख देंगे। गोल गोल करते हुए इस तरीके से इसकी लोई बना लेंगे। अब इसे हम अच्छे से बेल लेंगे। जो ये पूड़ी हमें बनानी है ये एकदम पतली बनानी है, इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो अब हम इसके अंदर filling भर देते हैं। 1 से 1.5 चम्मच हमें filling का भरना है। filling को थोड़ा ऐसे बीच में कर देंगे और उसके बाद इसे इस तरीके से हम पैक कर देंगे। जैसे आप पराठे को पैक करते हैं, जब हम आलू का या किसी भी चीज़ का पराठा बनाते हैं तो हम इस तरीके से पैक करते हैं ना, बस वैसे ही हमें पैक करना है, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर ऐसा आपसे नहीं हो रहा है तो जब हम गुजिया बनाते हैं, बिल्कुल जिस तरीके से बिल्कुल उसको कवर कर देते हैं, बिल्कुल आप वैसे भी बना सकते हैं। तो ऊपर से देखिए पार्ट, जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो हटाने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा फोल्ड करके थोड़ा सा बस प्रेस ही करना है। इसी तरीके से सारे momos तैयार कर देंगे। अब हमने यहाँ पे आटा छानने वाली छलनी ली है, जिसके ऊपर हमने पत्ता गोभी इस तरीके से फैला दी है। ये इसलिए ताकि जो momos है वो इसके ऊपर ना चिपके। आप इसकी जगह जाली वाली जो प्लेट होती है वो भी ले सकते हैं।
अब मैंने यहाँ पे इडली वाला बर्तन लिया है जिसमें एक कप पानी डालकर मैंने अच्छे से उबाल लिया है। इसकी जगह आप कोई भगोना या कढ़ाई भी ले सकते हैं। छलनी को इसके ऊपर रख देंगे, ढक कर मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट के लिए स्टीम होने देंगे। 15 मिनट में momos देखिए बढ़िया से स्टीम हो जाएंगे। अब चलिए manchurian sauce बनाते हैं, जिसके लिए पैन में दो से तीन चम्मच हम तेल ले रहे हैं। इसमें आधा इंच अदरक डाल देंगे, पाँच से छः लहसुन की कलियां और आधा बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है। जो सब्जियां मैं डाल रही हूँ वो आप चाहें तो लंबी लंबी काट कर भी डाल सकते हैं या फिर इस तरीके से बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधी से भी कम बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची, आधी गाजर और बहुत ही थोड़े से मैंने यहाँ पर हरे प्याज लिए हैं और थोड़ी सी ही मैंने यहाँ पर पत्ता गोभी भी ली है। आपको ध्यान रखना है कि filling में हमें ज़्यादा सब्जियाँ लेनी है और manchurian sauce में वही सब्जियाँ हमें काफ़ी कम लेनी है। अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच, आधा छोटा चम्मच हमने नमक लिया है। इसे भी हम कुछ सेकंड्स के लिए हाई फ्लेम पर ही लगातार चलाते हुए पका लेंगे। जो क्रंच है सब्जियों का वो ख़त्म नहीं होना चाहिए। अब इसमें सॉसेस डालेंगे तो एक बड़ा चम्मच यहाँ पर ग्रीन चिली सॉस का मैं ले रही हूँ, दो चम्मच यहाँ पर Soya sauce डाल रहे हैं, एक बड़ा चम्मच विनेगर यानी कि सिरके का डालेंगे और दो चम्मच टोमेटो केचप के डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। सिर्फ मिक्स ही करना है, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम यहाँ पर एक बोल ले लेंगे और उसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर का और इसमें हम डाल देंगे पानी। हमें इसका एक बहुत ही पतला सा घोल बनाना है। पूरा जो स्लरी है वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इसके बाद अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे, हमें इसे छोड़ना नहीं है। धीरे धीरे आप देखेंगे कि ये जो सॉस है वो एकदम थिक हो जाएगा, एकदम ये गाढ़ा बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए एकदम गाढ़ा सॉस बनकर तैयार है। बस इसी पॉइंट पे हमें क्या करना है, जो momos हमने बनाए थे वो momos हम इसमें डाल देंगे। जितने आ जाएं एक बार में आप उतने डाल दीजिए। बस ये जो सॉस है वो ऐसे momos के ऊपर डालने हैं, या फिर आप चाहें तो बस एक बार इसे पलट दे ताकि दोनों तरफ जो सॉस है वो अच्छे से लग जाए। इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ momos को हमें सॉस में एक बार डिप करना है। तो बस इसी तरीके से एक एक बार सारे momos को हम पलट देंगे और जो हमारा momos Manchurian है वो बनकर तैयार हो जाएगा। गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए, ये आपको बहुत पसंद आने वाला है। कैसी लगी है आपको रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।